Welcome to Study Channel. मेरा नाम है Mohammad Qaiser. उत्तरप्रदेश में पेपर लीक को रोकने के लिए बहुत बड़ा फैसला लिया गया है। अब हर अभ्यर्थी को सील बंद पैकेट में प्रश्न पत्र मिलेगा और अभ्यर्थी खुद ही उसका सील खोलेंगे। तो लगातार पेपर लीक की घटनाएं हो रही थी और इसी को मद्देनज़र रखते हुए यूपीपीएससी ने एक बहुत ही अहम निर्णय लिया है और यही व्यवस्था अन्य परीक्षाओं में भी लागू करने की तैयारी है। यूपीपीएससी की होने वाली परीक्षाओं में ये नया बदलाव आपको देखने को मिलेगा और इसी प्रकार से अब दूसरी भी जो ऑफलाइन परीक्षाएं हैं वो कराई जाएंगी। तो आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी की भर्ती में पेपर की सुरक्षा को लेकर एक महत्वपूर्ण बदलाव किया गया है। आयोग की सभी परीक्षाओं में हर अभ्यर्थी को सीलबंद पैकेट में प्रश्न पत्र दिए जाएंगे और अभ्यर्थी ही सीलबंद पैकेट को खोलेंगे। अन्य आयोग व बोर्ड भी इसी व्यवस्था को लागू करने जा रहे हैं। इससे पहले होता यह था कि 24-24 प्रश्न पत्रों का बंडल सील पैकेट में परीक्षा केंद्रों पर भेजे जाते थे। ऐसे में बंडल की सील को नुकसान पहुंचाए बिना उसमें से एक पेपर निकालना काफ़ी आसान था। पेपर लीक मामले में यह भी आशंका जताई जा रही थी कि बंडल की सील को नुकसान पहुंचाए बिना उसमें से एक प्रश्न पत्र निकाल लिया गया, बाद में बंडल में रख दिया गया। अब ऐसा नहीं हो सकेगा। अब हर पेपर की अलग सील होगी और हर पेपर एक छोटे से पैकेट में पैक होगा और वही सभी अभ्यर्थियों में बांटा जाएगा। हालांकि जो सील को बिना नुकसान पहुंचाए पेपर निकाल कर फिर उसकी फोटोकॉपी करा के पेपर को बंडल में रख के दोबारा से same as it is bundle को पैक करना, यदि ऐसा पहले पॉसिबल था, यदि सॉल्वर ऐसा कुछ कर रहे थे तो वो तो इंडिविजुअल पेपर में भी ऐसा कर सकते हैं। हर पेपर का अलग एक पैकेट होगा, उस पर एक सील होगा, उसमें से भी पेपर को किसी तरीके से वो लीक कर सकते हैं। लेकिन इसको लेकर भी व्यवस्था की गई है। आप आगे देखिए, पेपर अब लोहे के बक्से में रखे जाएंगे और हर प्रश्न पत्र को अलग-अलग सील किया जाएगा। प्रश्न पत्रों के सील पैकेट पारदर्शी होंगे, जिसमें ऊपर से केवल पहला और अंतिम पृष्ठ दिखेगा, जिस पर कोई भी सवाल नहीं होंगे। अगर प्रश्न पत्रों के सील के पैकेट एक बार खोल दिए जाएं तो उन्हें दोबारा सील नहीं किया जा सकेगा। सील पैकेट की विशेष पहचान भी होगी, जिससे यह पता चल सकेगा कि उससे कोई छेड़छाड़ हुई है या नहीं। तो व्यवस्था यहाँ पर किया जा रहा है और उत्तर प्रदेश के उम्मीदवार यही उम्मीद कर रहे हैं कि अब जो नई व्यवस्था है, जो नई सील पैकेट है, इसमें अब कोई छेड़छाड़ ना हो पाए। परीक्षा शुरू होने पर हर अभ्यर्थी के हाथ में सील बंद पैकेट में प्रश्न पत्र होंगे। अभ्यर्थी स्वयं पैकेट खोलेंगे ताकि वो आश्वस्त हो सकें कि उनको जो प्रश्न पत्र मिला है उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं हुई है। सूत्रों ने बताया कि आयोग की आगामी परीक्षाओं में अभ्यर्थियों को इसी प्रकार के सील बंद पैकेट में ही प्रश्न पत्र उपलब्ध कराए जाएंगे। लगातार ये आरोप लग रहा था अभ्यर्थियों के द्वारा कि जो सील बंद पैकेट आया वो खुला हुआ था, फटा हुआ था, उसके साथ छेड़छाड़ हुई है और पेपर लीक में तमाम घटनाएं सामने भी आ रही थी, जहां से ये बातें सामने निकल कर आई कि उन्हीं पैकेटों से पेपर को लीक किया जा रहा था। तो अब हर एक इंडिविजुअल पेपर को सील बंद किया जाएगा और अभ्यर्थियों को दिया जाएगा। आपको क्या लगता है इस बदलाव के बाद क्या पेपर लीक जैसी घटना रुक सकेगी? कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। Thanks for watching.